नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्थानीय नीति की मांग को लेकर आदिवासी संगठनों का Ranchi में जुटान। Jharkhand में 1932 के खतियान समेत स्थानीय नीति लागू करने की मांग को लेकर Ranchi में आदिवासी संगठनों का जुटान हुआ। हजारों की संख्या में Ranchi पहुंचे आदिवासी संगठन के लोगों ने विधानसभा घेराव करने निकले, लेकिन इससे पहले पुलिस ने उसे रोक दिया। इस दौरान जमकर नारेबाजी हुई। आदिवासी संगठनों के विरोध प्रदर्शन के कारण Ranchi के नया सराय रिंग स्थित रोड जाम हो गया। बता दें, रिंग रोड के पास ही आदिवासी संगठनों की रैली आयोजित हुई। इस रैली का नेतृत्व जयराम महतो कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि Jharkhand में जब तक 1932 का खतियान लागू नहीं हो जाता और स्थानीय नीति परिभाषित नहीं हो जाती, तब तक आंदोलन जारी रहेगा। Jharkhand में तीन दिनों तक छाए रहेंगे बादल। पूर्वैया और पछिया हवा के मिलन से Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलने लगा है। अगले दो से तीन दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। वहीं गर्मी तो रहेगी, लेकिन लू चलने की संभावना नहीं के बराबर रहेगी। मौसम विभाग ने बादल छाए रहने और फिर 25 मार्च से राज्य में मौसम साफ रहने की संभावना जताई है। मौसम केंद्र Ranchi के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने कहा है कि पिछले 24 घंटे में राज्य के उत्तर पश्चिम भाग में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश हुई, शेष भागों में मौसम शुष्क रहा। उन्होंने कहा कि राज्य में अगले तीन से चार दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। सबसे अधिक बारिश 2.4 मिलीमीटर डाल्टनगंज में दर्ज की गई है। मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए जैक ने बनाए 600 नए परीक्षा केंद्र। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा प्रस्तावित मैट्रिक और इंटर की परीक्षा 24 मार्च 2022 से प्रारंभ हो जाएगी। Jharkhand के सभी जिलों में तैयारियां पूरी कर ली गई है। इस बार जैक की ओर से 600 नए परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसका मकसद परीक्षार्थियों को कोरोना संक्रमण से बचाना है। इन केंद्रों पर मास्क और सैनिटाइजर का प्रबंध रहेगा, साथ ही शारीरिक दूरी का पालन भी कराया जाएगा। बता दें, जैक प्रशासन की कोशिश है कि परीक्षार्थी संक्रमण के दौर में सुरक्षित और स्वस्थ रहे, इसी के मद्देनजर ऐसी व्यवस्था की गई है। जानकारी के अनुसार Jharkhand अलग राज्य बनने के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि सबसे अधिक परीक्षा केंद्र Jharkhand में बनाए गए हैं। पहले Jharkhand में मैट्रिक और इंटर परीक्षा के लिए कुल 1300 से 1350 परीक्षा केंद्र बनाए जाते थे, परंतु इस बार कुल 1900 से ज़्यादा परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। मैट्रिक इंटर परिणाम हर हाल में 30 जून से पहले जारी होगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के चेयरमैन अनिल कुमार महतो ने बताया है कि इस बार जैक प्रशासन ने पूरी तैयारी कर रखी है। परीक्षार्थियों को हर हाल में 30 जून से पहले परीक्षा परिणाम दे दिया जाएगा, ताकि वह उच्च शिक्षा के लिए अच्छे संस्थानों की प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सके।
समय पर परीक्षा परिणाम देना और कदाचार मुक्त परीक्षा आयोजित कराना जैक का लक्ष्य है। इन दोनों लक्ष्यों को हर हाल में प्राप्त करना है। मालूम हो कि इस बार दोनों परीक्षाएं एक साथ ली जा रही है। पहली परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी, वहीं दूसरे टर्म की परीक्षा परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका पर देंगे। दोनों टर्म की परीक्षाओं के दौरान प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका बांटने के लिए पाँच मिनट का समय अतिरिक्त दिया जाएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स कैंप में भाग लेंगे Jharkhand पुलिस के जवान। खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के प्रति मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आदेश के बाद Jharkhand पुलिस के वरीय अधिकारियों ने जवानों के कॉमनवेल्थ गेम्स कैंप 2022 के चयन शिविर में भाग लेने के लिए आदेश जारी कर दिया है। ऐसे में अब खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर निर्भर करता है कि वे 28 जुलाई 2022 से होने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में Jharkhand के लॉन बॉल खिलाड़ी का हिस्सा बन पाते हैं या नहीं। बता दें, Jharkhand के लॉन बॉल खिलाड़ियों का चयन दिल्ली में 15 मार्च से शुरू हो चुके ऑल इंडिया सिलेक्शन कैंप में हुआ है, लेकिन बॉलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की ओर से आयोजित इस सिलेक्शन कैंप में शामिल होने के लिए पुलिस विभाग ने खिलाड़ियों को छुट्टी नहीं दी थी, जबकि Jharkhand बॉलिंग एसोसिएशन ने जैप एडीजी को पत्र लिखकर खिलाड़ियों को कैंप में शामिल होने के लिए 12 मार्च से तीन महीने की छुट्टी देने के लिए पत्र लिखा था। Pm Modi को बाबा धाम आने का निमंत्रण, बैद्यनाथ एयरपोर्ट नाम रखने का आग्रह। देवघर के पंडा धर्मरक्षिणी सभा ने Pm Modi को बैद्यनाथ धाम आने का निमंत्रण भेजा है। इस निमंत्रण पत्र में पूर्वोत्तर भारत की संस्कृति नगरी देवघर में आने का आग्रह किया है। साथ ही देवघर एयरपोर्ट का नाम बाबा बैद्यनाथ एयरपोर्ट रखने का आग्रह किया गया। इस संबंध में पंडा धर्मरक्षिणी सभा के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश भारद्वाज ने कहा है कि सभा की ओर से पीएम नरेंद्र मोदी को बैद्यनाथ धाम आने का निमंत्रण भेजा गया है। उन्होंने पत्र में कहा है कि बैद्यनाथ धाम के लोग एयरपोर्ट और एम्स लोकार्पण के लिए एक महान शिव भक्त प्रधानमंत्री का बाट जो रहा है। दो साल बाद राजभवन आम लोगों के लिए खुला, 2500 लोग पहुंचे। Jharkhand के गवर्नर हाउस उद्यान करीब दो साल बाद आम लोगों के लिए खोला गया है। पहले दिन सोमवार को उद्यान का दीदार करने पच्चीस सौ उनतीस लोग पहुंचे। बता दें, सुबह 10 बजे से 2 बजे तक लोगों को एंट्री दी गई। 4 बजे तक लोगों ने फूल पौधे की खूबसूरती के बीच सुकून का अनुभव किया। बच्चों ने झूले का आनंद लिया। युवा वर्ग सेल्फी लेने में व्यस्त दिखे। वहीं कोरोना संक्रमण के कारण बीते दो सालों में लोग इस उद्यान का लुत्फ नहीं उठा पाए थे। बता दें, सोमवार को उद्यान खुलते ही लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। यह उद्यान 21 से 27 मार्च तक खुला रहेगा।
अट्ठाईस और 29 मार्च को कामगारों का 48 घंटे देशव्यापी हड़ताल। 28 और 29 मार्च को संगठित असंगठित क्षेत्र के कामगारों ने देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया है। देश की संपदाओं की बिक्री, मजदूर विरोधी नीति, आंगनबाड़ी, सहिया, रसोईया और अन्य योजना कर्मियों को न्यूनतम मजदूरी छब्बीस हजार व सामाजिक सुरक्षा देने, पुरानी पेंशन योजना बहाल करने, निजीकरण पर रोक लगाने सहित अन्य मांगों को लेकर सिट्टू सहित ग्यारह ट्रेड यूनियनों के आह्वान पर 28 और 29 मार्च को हड़ताल का आह्वान किया गया है। 24 मार्च को झारखंड बंद, जारी रहेगा आंदोलन। झारखंड के कई राजनीतिक संगठनों की ओर से 24 मार्च को ही झारखंड बंद की अपील कर दी गई है। आपको बता दें कि यह बंद झारखंड पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण लागू करने की मांग को लेकर बुलाई गई है। बड़ी संख्या में ग्रामीण इस बंद को लेकर सड़क पर उतर सकते हैं। ऐसे में यातायात सेवाएं झारखंड के सभी जिलों में बाधित हो सकती है। हालांकि झारखंड सरकार की ओर से अभी तक इस बंद के बारे में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। जानकारी के अनुसार झारखंड बंद की अपील पिछड़ा वर्ग संघर्ष मोर्चा की ओर से की गई है। झारखंड में कोरोना के चार नए केस मिले हैं, जबकि बारह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ पचपन है। भारत में सोलह सौ तैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि छब्बीस सौ सत्ताईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस हज़ार दो सौ छत्तीस है। इंडियन रेलवे पार्सल पैकेट पर लगेगा बार कोड। अब लोग घर बैठे ही ट्रेनों से जाने वाले अपने पार्सल का मॉनिटरिंग और लाइव स्टेटस ले सकेंगे। इसके लिए उन्हें स्टेशन पर फ़ोन कर पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें, मोबाइल फ़ोन पर बुकिंग से लेकर लोडिंग और अनलोडिंग तक की अपडेट जानकारी मिलती रहेगी। फिलहाल इस व्यवस्था को हटिया स्टेशन पर लागू किया जा रहा है। इससे यात्रियों को सहूलियत होगी। कई दफ़ा पार्सल सामान की मॉनिटरिंग नहीं होने के कारण लोगों को परेशानी होती है, इससे लोगों को निजात मिलेगा। चौथी लहर के साथ लौट सकता है कोरोना, डब्ल्यू एच ओ की चेतावनी। ओमिक्रॉन बी ए टू वेरिएंट वाले कोरोना वायरस की चौथी लहर को लेकर डब्ल्यू एच ओ ने सख्त चेतावनी जारी की है। चीन और दक्षिण कोरिया सहित कई एशियाई और यूरोपीय देशों में कोविड नाइन्टीन मामलों में भारी वृद्धि देखी जा रही है, जिसने भारत में भी संभावित चौथी लहर के बारे में चेतावनी दी है। दुनिया भर में इस नए मामलों को स्टील्थ ओमिक्रॉन नाम दिया गया है, जो कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट का एक सब वेरिएंट है। बता दें, स्टील्थ ओमिक्रॉन अत्यधिक तेजी से फैलने वाले ओमिक्रॉन वेरिएंट का सब वेरिएंट है, जो भारत में कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर से पीछे था। इस वेरिएंट को वैज्ञानिकों ने बी ए टू ओमिक्रॉन नाम दिया है।
आरक्षित कोटे के बैकलॉग रिक्तियों का अध्ययन होगा, सीएम Hemant. Jharkhand के विभिन्न विभागों में आरक्षित कोटे के बैकलॉग रिक्तियों की समीक्षा वित्तीय वर्ष 2022-23 में की जाएगी और फिर इन्हें भरा जाएगा। यह घोषणा मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने विधानसभा में की है। बता दें, विधायक बंधु तिर्की ने सदन में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के दौरान पूछा था कि सरकार का विभिन्न विभागों में आरक्षित कोटे की बैकलॉग रिक्तियों को भरने का क्या विचार है, जिस पर मुख्यमंत्री ने जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि सभी विभागों के आरक्षित बैकलॉग पदों का अध्ययन किया जाएगा और इस पर नीतिगत निर्णय लेते हुए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। dumka में हाई कोर्ट के बेंच के लिए सरकार ने चीफ जस्टिस को लिखा पत्र। मुख्यमंत्री प्रश्नकाल में dumka में हाई कोर्ट के बेंच गठित करने और आंदोलनकारियों के आश्रितों को पेंशन, मुआवजा और नौकरी देने का मुद्दा उठा। बता दें, जेएमएम विधायक दशरथ गगराई ने आंदोलनकारियों का और भाजपा विधायक नारायण दास ने dumka में हाई कोर्ट बेंच का मामला उठाया। जवाब में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा कि dumka में हाई कोर्ट के बेंच का गठन का मामला दो संस्थाओं के बीच का मुद्दा है। यह न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच का मामला है। इसमें न्यायपालिका का इन्वॉल्व होना बहुत जरूरी है। dumka में हाई कोर्ट का बेंच गठित हो, इसके लिए सरकार प्रयत्नशील है। इस संदर्भ में हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को एक पत्र भी लिखा गया है। उम्मीद है कि जल्द ही इस पर कार्यवाही होगी। रेमडेसिविर केस गवाह मौत मामले की जांच। Ranchi के पुदांग रोड स्थित मंगलम अपार्टमेंट की तीसरी मंजिल से गिरने से राकेश रंजन सैंतालीस वर्षीय की मौत मामले की जांच करने सोमवार को पुलिस अपार्टमेंट पहुंची। इस दौरान पुलिस ने मृतक के परिजनों से पूछताछ की, वहीं पूरे अपार्टमेंट परिसर को देखा और सीसीटीवी फुटेज को भी खंगाला। बता दें कि मृतक राकेश रंजन रेमडेसिविर केस का सरकारी गवाह था। वहीं इस मामले में मृतक के पुत्र ने हत्या का आरोप लगाया है। टाटा स्टील में जूनियर इंजीनियर ट्रेनी की होगी बहाली। Jharkhand के जमशेदपुर स्थित टाटा स्टील ने जूनियर इंजीनियर ट्रेनी की बहाली निकाली है। बहाली में एम्प्लॉय वार्ड के साथ साथ नॉन एम्प्लॉय वार्ड के योग्य अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकेंगे। बता दें, दोनों वार्ड के उम्मीदवारों को आवेदन उन्नीस मार्च से छब्बीस मार्च रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक करना है। लिखित परीक्षा पंद्रह अप्रैल 2022 को होगी। प्रवेश पत्र आठ अप्रैल से डाउनलोड किया जा सकता है। आवेदन का ए आई सी टी ई अथवा यू जी सी से मान्यता प्राप्त संस्थान से डिप्लोमा या बीटेक होना अनिवार्य है। इसके साथ ही Jharkhand का डोमिसाइल होना अनिवार्य होगा। 2005 में चुनाव ड्यूटी के वक्त गई थी कांस्टेबल की जान। पलामू उपायुक्तों से वसूली जाएगी मुआवजे का ब्याज की राशि। Jharkhand हाई कोर्ट में सोमवार को पलामू में वर्ष 2005 के चुनाव के समय मारे गए कांस्टेबल की पत्नी की ओर से मुआवजा की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने सरकार की पुनर्विचार याचिका को खारिज करते हुए 10 लाख रुपए के साथ ब्याज का भुगतान करने और ब्याज की राशि पलामू के उपायुक्तों के वेतन से वसूलने के आदेश को बरकरार रखा।
बता दें, अदालत ने वर्ष 2005 से लेकर वर्तमान उपायुक्त के वेतन से ब्याज की राशि वसूलने का निर्देश सरकार को दिया। प्रार्थी को मुआवजा राशि पर साढ़े सात प्रतिशत की सालाना ब्याज की दर से भुगतान करने का आदेश दिया गया। जल, जंगल और जमीन को लेकर विपक्ष का सरकार पर हमला। विधायक ढुलू महतो ने कहा है कि जल, जंगल और जमीन का नारा देने वालों की सरकार में ही धड़ेल से जंगल, जल और जमीन की लूट हो रही है। लाठी बंदूक के बल पर राज्य में जमीन की लूट की जा रही है। इसके खिलाफ हम आवाज़ उठाते हैं तो झूठा मुकदमा कर जेल भेज दिया जाता है। राज्य में पुलिस के संरक्षण में कोयला की लूट हो रही है। कोल कंपनियों से अधिक उनकी कमाई हो रही है जो अवैध कार्यों में लिप्त हैं। धनबाद जिला में सैकड़ों गांव विस्थापित हुए, लेकिन किसी भी विस्थापित व्यक्ति को प्रमाण पत्र नहीं दिया गया। आलम यह है कि स्थानीय लोगों को बिना प्रमाण पत्र के काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि कोयला तस्करी करने वालों को सरकार का समर्थन मिलेगा तो उनका मनोबल बढ़ेगा ही। कोडरमा पुलिस पर हमला मामले में पचहत्तर नामजद और 150 अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कोडरमा के चैत्रियाडीह पंचायत के काराखूट में पुलिस पर हुए हमले के मामले में पचहत्तर नामजद और 150 अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई। बता दें, काराखूट में दो अलग अलग प्राथमिकी दर्ज की गई है। इसमें एक पक्ष की ओर से सत्रह और दूसरे पक्ष की ओर से अठारह लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया। वहीं दोनों पक्षों ने 50-50 अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। इस मामले में लखन यादव, केदार यादव और पिंटू कुमार को गिरफ्तार कर पुलिस ने जेल भी भेज दिया है। चौदह अप्रैल को आजसू का जेल भरो अभियान। चौदह अप्रैल को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर आजसू ने जेल भरो अभियान की घोषणा की है। आजसू के केंद्रीय प्रवक्ता देवशरण भगत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि संविधान के तहत अधिकारों की मांग को लेकर आजसू पार्टी चौदह अप्रैल को जेल भरो अभियान करने जा रही है। उन्होंने कहा कि संविधान के तहत स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के साथ अभी तक लोगों को सामाजिक न्याय नहीं मिल पाया है। यहाँ तक कि अलग राज्य बन जाने के बाद भी झारखंड के लोग अपनी पहचान को लेकर संघर्ष कर रहे हैं। अलग राज्य आंदोलन के उसूलों एवं झारखंडी अस्मिता और पहचान को स्थापित करने एवं बाबा साहेब के सपनों को साकार करने के लिए आजसू पार्टी सात मांगों को लेकर चौदह अप्रैल को जेल भरो आंदोलन करेगी। झारखंड के दशरथ मांझी समीर अंसारी को मिलेगा जल प्रहरी सम्मान। जल संरक्षण के लगातार काम कर रहे देवघर के समीर अंसारी को 30 मार्च को दिल्ली में हो रहे जल प्रहरी सम्मान 2022 में सम्मानित किया जाएगा। बता दें, इस कार्यक्रम में जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी शामिल रहेंगे। बता दें, समीर अंसारी लगातार कई वर्षों से जल संरक्षण के लिए मेहनत कर रहे हैं। वहीं जल संरक्षित करने के लिए देवघर के दड़बा नदी में खुद से एक बांध का भी निर्माण कर रहे हैं, जिसमें दिन रात खुद से ही खुदाई के काम में लगे रहते हैं।
बता दें, समीर के इस प्रयास की खबर को दिखाने के बाद देवघर का दशरथ मांझी भी कहा जाने लगा है।
हजारीबाग में जुलूस और रैली निकालने पर रोक, धारा 144 लागू। हजारीबाग सदर और बरही अनुमंडल क्षेत्र में धारा 144 लागू किया गया है। इसके तहत सभी प्रकार के जुलूस और रैली निकालने पर प्रतिबंध लगाया गया है। यह प्रतिबंध अगले आदेश तक जारी रहेगा। इसको लेकर पुलिस प्रशासन ने फ्लैग मार्च किया। वहीं शव यात्रा और शादी विवाह में छूट दी गई। बता दें, कोविड नाइन्टीन के तहत गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग Jharkhand सरकार द्वारा निर्गत आदेश में सभी प्रकार के जुलूस पर प्रतिबंध लगाया गया है। इस निर्देश के आलोक में हजारीबाग जिला में धारा 144 लगाई गई, जो अगले आदेश तक लागू रहेगी। वहीं जिला प्रशासन ने लोगों से सहयोग की अपील भी की है। घाटे में चल रही कोयला खदानें को बंद करेगा कोल इंडिया। कोल इंडिया घाटे में चल रही खदानों को ज़्यादा दिनों तक बनाए रखने की स्थिति में नहीं होगा। यह बयान हाल ही में कोयला सचिव ने दिया है, जिसने इस बात को पुख्ता किया है कि जस्ट ट्रांजिशन समय की मांग है और जलवायु विशेषज्ञ जस्ट ट्रांजिशन को लेकर जिस तरह मजबूती से अपनी राय रख रहे हैं वह कितना और क्यों जरूरी है। जलवायु विशेषज्ञ लगातार यह कह रहे हैं कि जस्ट ट्रांजिशन को लेकर सरकार को ठोस निर्णय लेने चाहिए और इसके लिए नीति बनानी चाहिए। अगर सरकार ने इस पर जल्द ही कोई नीति नहीं बनाई तो Jharkhand जैसे राज्य को इससे गंभीर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। जेपीएससी मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए सरकार देगी पचास हजार रुपये। राज्य सरकार Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली सिविल सेवा मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए अभ्यर्थियों को पचास हजार रुपये की आर्थिक सहायता देगी। इसे लेकर मुख्यमंत्री प्रतिभा प्रोत्साहन योजना शुरू की जाएगी। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा शुरू होने वाली इस योजना के तहत प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण केवल Jharkhand के निवासी अभ्यर्थियों को इसका लाभ मिलेगा। अभ्यर्थी इस राशि से कोचिंग के अलावा पुस्तकें क्रय कर सकेंगे। राकेश टिकैत Ranchi पहुंचे। किसान नेता राकेश टिकैत सोमवार को Ranchi पहुंचे। Ranchi पहुंचने पर नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज जन संघर्ष समिति के सचिव जेराम जेराल्ड कुजूर और टीएसी पूर्व सदस्य रतन तिर्की ने उनका स्वागत किया। बता दें, एयरपोर्ट से राकेश टिकैत डॉक्टर कमिल बुल्के पथ स्थित सोशल डेवलपमेंट सेंटर गए, जहां आदिवासी परंपरा अनुसार जनसंघर्ष समिति के महिलाओं ने हाथ धोकर उनका स्वागत किया। बता दें, Tikait Netarhat field firing range के विरोध में जनसंघर्ष समिति लातेहार गुमला के 28 सालों से चल रहे आंदोलन की बरसी में शामिल होंगे और लोगों को संबोधित करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.